Hyderabad International School, CBSE plus Exceed syllabus which is followed in 8 countries. Modern plus Islamic education, 5-step activity-based and playway method. Launching separate branches for girls at Moghalpura and Khilwat. No heavy bags.
अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप सबका खैर मकदम है A18 Telangana News पर। आज 4 सितंबर सैटरडे यानी हफ्ते का दिन है। आइए नाजरीन देखते हैं इंटरनेशनल और नेशनल के ख़ास खबरें। दुनिया की सबसे बड़ी कुरान की किताब अवार्ड विनिंग पाकिस्तानी आर्टिस्ट की जानिब से Dubai Expo 2020 में रखी जाएगी। यह एक्सपो अक्टूबर की पहली तारीख से शुरू होगा। बताया जा रहा है कि ये कुरान की किताब एक मास्टरपीस है जो कैनवास पे बनाई गई है। एल्यूमिनियम और गोल्ड यानी सोने की मदद से कुरान के अल्फाज लिखे गए हैं शानदार अंदाज में। यह एक्सपो 2020 पिछले साल अक्टूबर में ही मुनक़िद होने वाला था, लेकिन कोरोना वायरस वबा के सबब इसे पोस्टपोन करना पड़ा, जो आने वाली पहली अक्टूबर को मुनक़िद किया जाएगा, जिसमें दुनिया की सबसे बड़ी कुरान की किताब को पेश किया जाएगा। इंडिया कोविड 19 चार्ट पर कोविड 19 केसेस पर सुधार नजर आया। इंडिया में पिछले 24 घंटों में 42,618 नए कोविड 19 केसेस दर्ज किए गए, यानी कल के मुकाबले 6% गिनती में गिरावट नजर आई और पिछले 24 घंटों में 330 कोविड 19 मुतासरीन की मौत वाक़ हुई। हेल्थ मिनिस्ट्री ने ऐलान किया, लगातार 1.23% केसेस एक्टिव है इंडिया भर में। यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री ने ऐलान किया कि बड़े पैमाने पर इवेंट्स में शामिल ना हो, अगर सब वैक्सीनेटेड है तभी इवेंट में शामिल होने की इजाज़त है। घर पर त्यौहार मनाना और बाहर बड़े पैमाने पर त्यौहार मनाना दोनों अलग चीज़ है। सीनियर गवर्नमेंट एक्सपर्ट्स फिक्रमंद है और लगातार आवाम को कोविड 19 प्रोटोकॉल्स का एहतियात करने के लिए हिदायत दे रहे हैं। वाज़ेह रहे नाजरीन, आने वाले दिनों में कई त्यौहार आने वाले हैं, जैसे गणेश चतुर्थी, दशहरा, ईद मिलादुन्नबी, दिवाली और साथ ही हॉलीडे भी आ रही है गांधी जयंती के मौके पर। ये तमाम त्यौहार आने वाले 8 से 10 हफ्तों के दरमियान मनाए जाएंगे, इसलिए कोविड 19 प्रोटोकॉल्स का एहतियात करना लाजमी है। अफगानिस्तान पर तालिबान के कब्ज़े के बाद भूखमारी में इजाफा हुआ है। लोग खाने के लिए तरस रहे हैं, भूखे रह रहे हैं, उनके पास कोई कमाई का जरिया नहीं है, इकनॉमी तबाह होने का डर है। इस मुद्दे पर जवाब देते हुए तालिबान लीडरशिप ने कहा कि चाइना से उन्हें माली मदद मिल सकती है। एक इंटरव्यू इटालियन न्यूज़पेपर पर थर्सडे के दिन छापा गया कि तालिबान स्पोक पर्सन ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने कहा कि चाइना तालिबान का एक अहम साथी है और चाइना तालिबान की माली मदद करेंगे। जेडीयू एमएलए गोपाल मंडल की तस्वीरें सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही हैं, जिसमें वो ट्रेन में अंडरगारमेंट्स यानी चड्डी और बनियन में घूमते हुए नजर आए। उन्होंने इस वायरल तस्वीरों पर सफाई पेश करते हुए कहा कि वो पटना बिहार से न्यू दिल्ली के सफ़र पर थे और इस दौरान उनका पेट बहुत ख़राब था, इसलिए मजबूरन तौर पर वो इस तरह घूम रहे थे।
इंडिया भर में केरला रियासत में दिन पे दिन कोविड 19 के केसेस में इजाफा देखा जा रहा है, जिसके मद्देनज़र चीफ मिनिस्टर पिनाराई विजयन ने मुकम्मल लॉकडाउन का ऐलान किए। साथ ही उन्होंने कहा कि लॉकडाउन से काफ़ी नुकसान है, इकनॉमी को नुकसान होगा और रोज़ के कारोबारियों को भी नुकसान होगा। कोई सपोर्ट नहीं करता लॉकडाउन जैसी चीज़ को, लेकिन कोविड 19 केसेस को काबू में लाना अहम है। दिल्ली के हॉस्पिटल्स में जो लोग ब्लैक फंगस से रिकवर होकर ठीक हो रहे हैं, उन्हें दोबारा ब्लैक फंगस मुतासर कर रहा है। फिलहाल कोई एज ग्रुप में ऐसा नहीं देखा गया, लेकिन खुसूसन जिन्हें डायबिटिक्स है उन्हें ब्लैक फंगस मुतासर कर रहा है। इस ताल्लुक से तफसीलात बताते हुए doctor Ajay Swaroop, chairman ENT sir Ganga Ram hospital ने कहा कि ब्लैक फंगस वापस उन्हें मुतासर कर रहा है जो मुकम्मल ट्रीटमेंट कोर्स नहीं किए, जिन्हें अब ब्लैक फंगस मुतासर कर रहा है।